Hey what's up guys, मेरा नाम है विनित और आप देख रहे हैं VDiaries। इस फ़ोन के काफ़ी सारे वीडियोस YouTube पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं, लेकिन मुझे बहुत खुशी है कि आपने मेरा वीडियो देखना पसंद किया। अनबॉक्सिंग शुरू करें। इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाइए ताकि मेरे सारे लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। मैं टेक वीडियोस बनाता हूँ हिंदी में और इंग्लिश में, और मैं ट्रैवल व्लॉग्स भी डालता हूँ मेरे चैनल पर, तो आप वो जाके चेकआउट कर सकते हैं ऑब्वियसली इस वीडियो के बाद। अगर ये वीडियो किसी भी तरह से हेल्प करती है तो लाइक करना ना भूलें। तो बढ़ते हैं mi a2 के अनबॉक्सिंग की तरफ। ये फ़ोन जो Mi A1 का सक्सेसर है, Mi A1 एक ऐसा फ़ोन जो Xiaomi का फर्स्ट फ़ोन था इंडिया में जिसमें ड्यूअल कैमरा सेटअप था, और उसका सक्सेसर होने के कारण ये फ़ोन भी काफ़ी चर्चा में रहा है इसके कैमरा की वजह से। काफ़ी सारे लीक्स और रूमर्स के बाद फाइनली ये फ़ोन अवेलेबल है फ्लैश सेल में। लेकिन जैसे आपको पता है Xiaomi के फ्लैश सेल काफ़ी बदनाम है, काफ़ी लिमिटेड क्वांटिटी में ये फ़ोन अवेलेबल किए जाते हैं। जैसे ही बॉक्स आप खोलोगे तो पहली चीज़ आपको दिखेगी वो है छोटा सा बॉक्स, जिसमें आपको पहली चीज़ मिलेगी वो है ट्रांसपेरेंट केस, जो आपको पता है कि कुछ आध दिनों में पीला पड़ने वाला है। उसके बाद आपको मिलता है कुछ पेपर वर्क, उसके बाद आता है एक सिम इजेक्टर टूल और Type C to 3.5 mm adapter, जिसको देख के शायद आप मायूस हो जाएं क्योंकि इसका मतलब ये भी है कि फ़ोन में 3.5 mm हेडफोन जैक अवेलेबल नहीं है। कंपनीज क्लेम करती है कि टाइप सी डैक से आपको बेटर ऑडियो आउटपुट मिलेगा, लेकिन ये बुरी खबर है मेरे जैसे लोगों के लिए जो हर दूसरे दिन डोंगल्स मिसप्लेस करते हैं, और एक एडिशनल एक्सेसरी हो जाती है आपके लिए जो आपको कैरी करनी पड़ेगी जब आप ट्रैवल करोगे। और इस छोटे बॉक्स के नीचे मिलेगा आपको mi a2 handset. For a change इस बार मैंने गोल्ड कलर खरीदा है और इसके अलावा आपको अवेलेबल है पिंक, ब्लू और यूजुअल ब्लैक, लेकिन फिलहाल ब्लैक और गोल्ड ही सेल के लिए अवेलेबल है। ये फ़ोन आता है दो रैम और स्टोरेज ऑप्शंस के साथ, 4GB, 64GB, 6GB और 128GB। लेकिन फिलहाल आपको 4GB और 64GB ही अवेलेबल है सेल के लिए। जो हायर वर्जन है 128GB वो कुछ आध दिनों में आ जाएगा, एटलीस्ट कंपनी तो ऐसा क्लेम कर रही है। बॉक्स में आपको मिलेगा टाइप सी केबल और एक नॉर्मल 2 एम्प चार्जर। हाँ, ये फ़ोन सपोर्ट करता है Qualcomm Quick Charge 4, लेकिन आपको कंपनी से जो फास्ट चार्जर है वो अलग से खरीदना पड़ेगा। ये तो हुई अनबॉक्सिंग की बात। अब बढ़ते हैं इसके डिज़ाइन की तरफ। जब आप बैक साइड देखेंगे तब आपको Redmi Note 5 Pro की बहुत याद आएगी। हाँ जी, कुछ हद तक ये साइज़ में भी सेम है, लेकिन अगर आप इसके एंटीना लाइंस का डिज़ाइन देखें तो थोड़ा बहुत चेंज कंपनी ने लाया है।
शुरू करते हैं फ्रंट से, जहां पे आपको पहली चीज़ नोटिसेबल दिखेंगी वो है इसका 5.99 इंच IPS LCD panel, जो रेजोल्यूशन कैरी करता है 2160 बाई 1080 पिक्सल्स। इसका जो पिक्सल डेंसिटी है वो है 403 ppi और इसका जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है वो है 1500:1। इसमें कोई दो राय नहीं है कि डिस्प्ले शार्प है, लेकिन Redmi Note 5 Pro का डिस्प्ले मुझे थोड़े से मार्जिन से ब्राइट लगा। इस डिस्प्ले को जो 2.5D curve glass cover करता है वो आता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन के साथ, तो ये छोटे मोटे स्क्रैचेस ईजिली हैंडल कर सकता है। इसके H2H display के कारण इसकी जो नेविगेशन कीज़ है वो अभी ऑन स्क्रीन मिलेंगी आपको, और इन बटन्स में जो डिस्टेंस है वो काफ़ी दूर रखा गया है ताकि आप एक बटन की जगह दूसरी बटन को आप टैप ना करें। डिस्प्ले के ऊपर आपको मिलता है ईयरपीस और कुछ सेंसर्स, और उसके साथ स्पेस शेयर करता है इस फ़ोन का फ्रंट फेसिंग कैमरा, जो है सोनी का IMX376 20 megapixel sensor, जो आता है लार्जर 2 माइक्रोन पिक्सल साइज के साथ, और इसका f2.2 aperture है। ये 4-in-1 super pixel based pixel binning technology का यूज़ करता है, जिसकी वजह से आपको शार्प आउटपुट मिलता है। मैं इस पिक्सल बीनिंग टेक्नोलॉजी के रिलेटेड एक डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू निकालने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आपको अगर अर्ली सैम्पल्स चाहिए तो मुझे आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे फॉलो कर सकते हैं। इसके फ्रंट फेसिंग कैमरा के साथ आता है एक single LED dedicated selfie flash, जो आपको हेल्पफुल हो सकता है लो लाइट और डार्क सिचुएशंस में। राइट साइड में देखें तो यहाँ पे आपको मिलेंगे वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा सिम ट्रे, जो एक्सेप्ट करता है 2 नैनो सिम कार्ड। इसका मतलब ये है कि आपको इस बार हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आप स्टोरेज एक्सपांड नहीं कर पाओगे, जो मुझे लगता है बहुत लोगों के लिए मायने रखता है। ऊपर की साइड में आपको मिलता है एक नॉइज़ कैंसलेशन माइक्रोफोन और उसके साथ आपको मिलता है एक IR blaster, जिससे आप टीवी, म्यूजिक प्लेयर या फिर एयर कंडीशनर जैसी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। और मुझे लगता है काफ़ी यूनिक है Xiaomi phones के लिए, मैं इसे पर्सनली बहुत यूज़ करता हूँ। नीचे के साइड में आपको मिलता है एक USB Type-C port, उसके राइट साइड में मिलेगा आपको स्पीकर ग्रिल और लेफ्ट साइड में मिलेगा आपको माइक्रोफोन। जी हाँ, 3.5 mm हेडफोन जैक की कमी बहुत खलती है और ये बहुत सारे लोगों के लिए एक डील ब्रेकर होने वाला है, जिसकी वजह से लोग ये फ़ोन नहीं भी ले, क्योंकि इस रेंज के फ़ोन खरीदने वाले सारे लोग वायरलेस स्पीकर में इन्वेस्ट नहीं करते हैं। और जैसे मैंने पहले बताया, एक एडिशनल एक्सेसरी, इसका जो डोंगल है, अडाप्टर है, वो कैरी करना बहुत ही बड़ी तकलीफ है। और इस पोर्ट की कमी होने का और एक मतलब है, जी हाँ, इसमें आपको FM radio भी नहीं मिलता है, जिसके लिए काफ़ी सारे लोग Xiaomi के फ़ोन्स प्रेफर भी करते हैं। पीछे की साइड में देखेंगे तो आपको मिलता है एक आइकॉनिक ड्यूअल कैमरा सेटअप, जो हमने पहले भी Note 5 Pro में देखा है और या मैं कहूँ iPhone X में देखा है। इसका जो प्राइमरी सेंसर है वो है सोनी का IMX486 12 megapixel sensor, जो आता है f1.7 aperture के साथ। जी हाँ, काफ़ी वाइड अपर्चर है और इसका जो पिक्सल साइज है वो है 1.25 माइक्रॉन। ये दूसरा सेंसर है वो है सोनी का IMX376 20 megapixel sensor, जिसका सेम f1.75 aperture है और इसका 2 माइक्रॉन पिक्सल साइज है।
ये सेंसर भी 4-in-1 pixel binning technology को यूज़ करता है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी शार्प आउटपुट मिलेगा। ये जो ड्यूअल लेंस है आता है single tone dual LED flash के साथ, और जो दोनों लेंसेज है वो यूज़ करते हैं face detection auto focus focusing के लिए। ये जो रियर साइड का कैमरा सेटअप है वो आता है इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ, और ये शूट कर सकता है video 4K at 30 frames per second. इस फोन की डिज़ाइन की एक चीज़ जिससे मुझे चिढ़ है वो है इसका कैमरा बम्प। क्या है ये पहाड़? इस फोन का जो कैमरा एप्लीकेशन है वो इनहेरिट किया है MIUI से, जो एक्चुअली ब्लंट कॉपी है iOS camera application की। ये रहे कुछ सैम्पल्स जो मैं ले पाया इस सारे समय में, और श्योरली मैं इस कैमरा का कंपैरिजन करने वाला हूँ Redmi Note 5 Pro, OnePlus 6 और काफ़ी सारे हॉटर कैमरा फ़ोन्स के साथ। तो अगर आपने मेरे चैनल्स के नोटिफिकेशंस टर्न ऑन नहीं किए हैं, here is your chance to do it. अगर हार्डवेयर की बात करें तो इसमें मिलता है आपको स्नैपड्रैगन 660 चिपसेट, जो एक नया ऑफरिंग है क्वालकॉम की तरफ से। Xiaomi अपने वेबसाइट पे क्लेम करता है कि ये जो CPU है उसमें फ्लैगशिप लेवल AI engine है। मैं फिर दोहराता हूँ, इसमें आता है फ्लैगशिप लेवल का AI, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंजन। वेल, ये एक CPU क्या कमाल करता है वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये श्योरली एक स्टेप अप है, एक इम्प्रूवमेंट है स्नैपड्रैगन 636 से जो Redmi Note 5 Pro में यूज़ हुआ था। Mi 2 में मिलता है आपको Adreno 512 GPU, जो अगेन वन मोर इम्प्रूवमेंट है Adreno 509 से जो Redmi Note 5 Pro में हमने देखा था। जैसे कि मैंने पहले बताया, ये आता है 4GB, 64GB और 6GB, 128GB RAM और स्टोरेज ऑप्शंस के साथ। इस पूरे सेटअप को पावर करता है 3010 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी, जो मैं बोलूँगा और एक डाउनग्रेड है Redmi Note 5 Pro से, जिसमें हमने देखी थी 4000 mAh battery. लेकिन Xiaomi claim करती है कि जो Snapdragon 660 है वो बेटर है पावर एफिशिएंसी यूज़ करने में 636 से। और अगर आपकी बैटरी ख़त्म भी हो जाती है तो इसको आप फास्ट चार्जर यूज़ करके जल्दी चार्ज भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सपोर्ट करता है Qualcomm Quick Charge 4 technology. लेकिन हाँ, आपको चार्जर अलग से कंपनी से ख़रीदना पड़ेगा। इसके बेंचमार्क स्कोर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, लेकिन हम लोग ये चेक कर पाएंगे इसके डेडिकेटेड गेमिंग रिव्यू में, जो कि जल्द ही आने वाला है। आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि PUBG के अलावा कौन सी सारी गेम्स है जो आप चाहते हैं कि मैं इस फ़ोन पे टेस्ट करूं। इस फ़ोन में जो सेंसर्स आते हैं वो रोज़मर्रा की यूसेज के लिए काफ़ी है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक कंपास है, एक्सेलरोमीटर है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, IR blaster मिलता है आपको, एम्बिएंट लाइट सेंसर है, जायरोस्कोप है और हॉल सेंसर भी आता है। जल्दी नज़र डालते हैं इसके सॉफ्टवेयर साइड पे। Mi 2 जैसे आपने देखा एक Android 1 programme के साथ आता है, जिसमें आपको आउट ऑफ the box मिलता है Android Oreo 8.1 जून 2008 सिक्योरिटी पैच के साथ। जैसे मैंने इस फ़ोन को पहली बार बूट किया, मुझे अगस्त का सिक्योरिटी पैच ऑलरेडी मिल चुका था। Android 1 की खासियत ये है कि जो इसका UI है वो काफ़ी लाइट वेट है, स्टॉक है वैनिला फ्लेवर जो मुझे काफ़ी पसंद है, और इसके जो अपडेट्स है वो काफ़ी रेगुलर आते हैं MIUI से। बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है इसमें आपको कुछ Xiaomi के एप्लीकेशन जैसे कि फाइल मैनेजर है, MI community है, जिसको अगर आप चाहो रिमूव भी कर सकते हो। Xiaomi के बाकी फ़ोन्स की तरह भी इसका भी फिंगरप्रिंट स्कैनर सुपर फास्ट है।
यहाँ पे आपने उंगली रखी, वहाँ पे फ़ोन अनलॉक्ड। इसका जो फेशियल रिकग्निशन या फेस अनलॉक है वो Xiaomi ने खुद से नहीं बनाया है। गूगल का जो डिफ़ॉल्ट फेस अनलॉक है वही यूज़ करता है ये फ़ोन, जो कुछ मामलों में थोड़ा स्लो है और अनलॉक होने के बाद भी आपको ऊपर स्वाइप करना पड़ता है एक्चुअली होम स्क्रीन में जाने के लिए। I think that's it guys. मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ 2 दिन से और जब भी आप इस फ़ोन को होल्ड करते हैं एक प्रीमियम फील ज़रूर आता है। लेकिन आप इसके हार्डवेयर की बात करें तो Xiaomi ने काफ़ी सारी चीज़ें कट डाउन की है Redmi Note 5 Pro से। जो पहली चीज़ है वो है इसका 3.5 mm हेडफोन जैक का निकालना। दूसरी चीज़ है एक्सटर्नल SD card support नहीं है और लास्ट इसकी बैटरी कम कर दी है। और इन सब के बावजूद Xiaomi ने प्राइसिंग उतनी ही रखी है। ये फ़ोन मिलता है आपको 17,000 में। I hope ये Snapdragon 660 और जो कैमरा है वो बहुत अच्छा हो, क्योंकि अगर नहीं है तो इस फ़ोन को कोई नहीं खरीदने वाला और Redmi Note 5 Pro जैसा ऑप्शन लोगों के सामने हो तो फिर पूछो ही मत। I know ये फ़ोन खरीदना काफ़ी हार्ड है फ्लैश सेल में, लेकिन अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं पड़ेगा और मेरे चैनल को ये हेल्प भी करेगा। लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए आपके दोस्तों के साथ जो ये फ़ोन खरीदने की फिराक में है और क्या क्या चीज़ें आपको जाननी है इस फ़ोन के बारे में आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तब तक मैं लेता हूँ अलविदा दोस्तों। मेरा नाम है विनीत और मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए।